सब कुछ यह मसे की, मैं पाश्ट अलाज जी विश्व कर्मा आई आज दिन के नई सुरुवात के लिए सुदे की प्रार्थना हरिक के लिए करते हैं प्रार्थना सुरू करने शिफेले में वच्छन की माध्यम से हरिक से बात्चित करना चाहता हूँ आईए वच्छन को देखते हैं, भजन संगीता अध्याय-चाछट वच्छन एक से आईए देखते हैं, हे सारी प्रिथ्वी के लोगों परमेश्वर के लिए जय जकार करूं उसके नाम की महिमा का भजन गाओ उसकी अस्तुती करते हुए उसकी महिमा करो Amen, Hallelujah मेरे फ्यारे भाइरवनों यहां परमेश्वर का वच्चन हमें बता रहा है जिसमें परमेश्वर का जो दास दाउत है वो परमेश्वर की अस्तुती और उसके धन्यवाद के विश्वर की बाते हमें बताते हुए कह रहा है कि हे सारी परिथवी के लोगों तुम क्या करो परमेश्वर के लिए जह जहकार करो कहता है सभी परिथवी के लोगों कहता है तुम हमेशा क्या करो परमेश्वर के लिए जह जहकार करो क्यों? क्योंकि वह जह जहकार के योग्य है इसलिए तुम हमेशा उस परमेश्वर के लिए जह जहकार करते हो क्योंकि हमारा परमेश्वर भी हर गत्ति से यही चाहता है कि मनुश्य उसका आदर करे, उसकी महिमा करे, उसकी प्रसंसा करे उसके नाम की जैजिकार करें ये परमिश्वर की इच्छा है इसलिए वो परमिश्वर का दास कहता है कि हे सबी प्रिथमी के लोगों तुम क्या करो कि उस परमिश्वर का क्या करो जैजिकार करो उसके नाम की महिमा का भजन गाओ हे परमिश्वर के चाहने वाले लोगों तुम परमिश्वर का जज़कार करो और उसके नाम की महिमा करो कहता है कि जज़कार के साथ उस परमिश्वर के नाम की महिमा करो कहता है उसकी हमेशा उसके नाम की महिमा करो क्यों? क्योंकि वो महिमा के लाइक है उसके काम महिमा के लाइक है उसके काम आदर के लाइक है इसलिए कहता है कि ये सभी प्रिथमी के लोगों तुम उसके लिए जैजेकार करो उसके नाम की महिमा का भजन गाओ उसके नाम की महिमा करो और उसके नाम के महिमा वाला जो भजने उसे गाते रहो कहता है उसकी अस्तुती करते वे उसकी महिमा करो कहता है परमिश्वर की जब भी महिमा करो तो उसकी अस्तुती गा गा कर महिमा करो उसकी अस्तुती करते वे महिमा करो मेरे प्यारे भैर बनो हर एक डिप्टी से यही चाहता है कि मनुष्य क्या करे उसकी महिमा करे उसका आदर करे उसका सम्मान करे उसकी अस्तुती गाए उसकी बढ़ाई करे बढ़ाई की गीद गाए कि कि भजन संगीता के छाचट के आठ और नौ बचन भी क्या कहता है कि हे देश-देश के लोगों हमारे परमेश्वर को धन्न को हे सारे देश-देश के लोगो हे इस पुरे संसार के अंदर अलग-अलग देश के रहने वाली लोगों तुम क्या करो उस परमेश्वर को धन्न को क्यों कि हमारा परमेश्वर धन्न कहता है कि उस परमिश्वर को धनने करो और उसकी अस्तुती में राग उठाओ कहता है जब भी उसकी अस्तुती करो तो उसकी अस्तुती में राग उठाओ कहता है सुर में होकर राग में होकर उस परमिश्वर के अस्तुती के गीत को गाओ कहता है धुन में होकर कहता है जो हमको जिवित रखता है और हमारे पाउं को टलने नहीं देता कहता हमारा वो परमेश्वर है ऐसा परमेश्वर है जो क्या करता है हमें जिंदा रखता है जिवित रखता है और हमारे पाउं को कभी टलने नहीं देता है हमारा परमेश्व ऐसा परमेश्व चुक्या करता है कि ये हमारे पाउं को टलने नहीं देता हमें लड़कडाने नहीं देता हमें गिरने नहीं देता वो हमारे हाथों को थामता है हमारे हाथों को थामता है ते टलने नहीं देता है वचन कहता है कि हमारे पाउं को ठलने नहीं देता यादि हमें लड़ खडाने नहीं देता कहता है वचन में कि हमको वजिवित रखता है वो हमें मरने नहीं देता है इसलिए मेरे प्यारी वैर्वनों हमारा प्रमेश्वर जो स्वर्ग में विराच्वान है वो हमारे प्राणों की रक्षा करता है हम पे दयावर साथ इसलिए हर एक व्यक्ति को उस परमेश्वर की महिमा करना चाहिए उसकी अस्तुति गाना चाहिए उसकी बढ़ाई करना चाहिए इसलिए मेरे प्यारे बैद आप भी उस परमेश्वर की महिमा करें शिशाएगे ओ धन्यवाद करता हो मेरे प्रभू परमिश्व स्रिष्टी के मालिक तरह धन्यवातर मिहमा करता है यसु राजा तरही नाम में प्रार्तना करते पिता अपने पवित्र तेजश्विशा मर्ति बलबंता हातों को बढ़ा कर ही परमिश्व जितने लोग इस प्रार्थना को सुनने प्रभू, उनके जीवन में, उनके पुरी परिवार के जीवन में तेरी आसी शुतने पाए, ताकि उनके जीवन का और उनके घर का उद्धार होने पाए, ओ प्रभू, मैं प्रार्थना करता हूँ, हाँ मेरे प्रभू, मैं तुझे ध जीवन दियाप धन्यवात देता हूं है प्रभु में प्रार्तना करता है कि उनके जीवन में स्वहता alreadyworkers की आशिस दिया प्रभु में धन्यवात देता हूं प्रार्तना करता है कि आज पूरी दिन ये सुरक्षित ने भले चंगि रहे har कोई तकलीप कोई बिबारिया इनके जीवन में नाने पाए आज पूरे दिन यह सुरक्षित रहे आनंदित रहे भले चंगहें आज जो निरासा में प्रभू इनकी निरासा दूर होने पाए परमेश्वर इनके जीवन की सारी इक्षा सारी मनों का नयाज पूरा होने पाए आज की शुबह प्रभु हर एक के लिए आसेश की शुबह होने पाए ओपर मेश्वर हम प्रार्तना गरते जितने बीमार लोग है प्रभु आज उन्हें छूले राजा ताकि ये बीमारी से मुख्थ होने पाए ओ प्रभु जो तुने अधिकार दिया ता मैं तो ये शापों और बिच्चों के राउंदने का और सत्र के सारी सामर पे अधिकार देता किशी के द्वारा तुमें हाने नहीं होगी मेरे प्रभु तेरे दीवे अधिकार के अंसर में आदेश करता हूँ कि इनके सर से पाउं के बीच की हर इक बीमारिया निकल जा है एप रहो मैं प्राहरत ना करता है इनके आखों की बीमारी, कान की बीमारी, नाख की बीमारी, मुझ की बीमारी निकल जा है गले की बिमारी निकल जाए, इनके सीने की बिमारी निकल जाए, पेट की बिमारी निकल जाए, कमर की तगली पे, रीड की हड़ियों की तगली पे निकल जाए, गुटने की तगली पे निकल जाए, चोडों का दर, गठिया बात की बिमारी निकल जाए, साधिका की बिमारी न प्रवियश्व के नाम से जिसके सरी में ब्लाज नहीं बनता बनने लगे जिसका लिवर खराब हो चंगा हो जा किनी खराब हो चंगा हो जा गैस की बिमारी निकल जाए पैंडिस की बिमारी सूजन नस्टों ने फाइलरिया थाइराइड की बिमारी निकल जाए जिसका हाथ न ना बंद हो जाए किसी भी प्रकार के चर्म रोकाट कुछी एनुश्ट किसी भी प्रकार के दाग धबे शफेद दाग नशक पीलिया इसनों फीलिया तो लहू पानी की विमारी निगंजा है जिसके पास संस्वार परमीश्वर उन्हें संथान की आशिष्ट दे है महां परमेश्वर की आत्मा की स्वार्य को चुने प है अभी मैं कई लोगों को देख रहा हूँ आज कई लोग आत्मा की शाम मर्थ से चंगे हो रहे हैं कितने लोगों के उपर हात्मिक वर्दान उतर रहे हैं अभी कई लोग पेट की बिमारी से चंगे हो रहे हैं तैंक यू जी जा सुमाहन परमेश हम प्रावर्थ ना करते भी था हरी को च्छू और चंगा होने लिए तो प्रभू मैं प्रावर्थ ना करता इनके जीवन में आसिस दे जो पढ़ाई लिखाई करते पढ़ाई लिखाई में आगे बड़ी जीवन के लक्ष को पूरा करे ये परमेश्य जो नौकरी के तलास में नौकरी उन्हें मिलने पाए जो रोजगार के तलास में रोजगार मिले जो तेरी शेवा करना चाहते उन्हों को शिवकाई पे आसिस मिले हाँ मेरे परमेश्य जितने लोग आसिस को रिशिव करें इस आसेश के द्वारें के जीवन में अद्ध भुत ने ने चमतकार होने पाए प्रभू आज की प्रातना हरे के लिए एक शाम मर्द की प्रातना होने पाए हाँ मेरे महान परमिश्य तेरा साथ सब के शाथ तेरा हाथ सब के शर्पे बना रहे अनुकु रश्रामते से भर दे मेरे राजा येश्यो के महान नाम मंगते है आमेन परविश्वा हरी को आसेज दे गाड ब्लेश्यो धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बैल आइकन सरूर प्रेस करें हमारी लेटे स्टुडियो सबसे पहले देखने के लिए